हेलो स्टूडेंट्स, पार्ट वन में हम लोग क्वेश्चन वन से लेकर के क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन तक कंप्लीट कर कर चुके हैं। तो आज हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन से देखेंगे। ये एग्जाम्पलर क्वेश्चन जो है NCERT बुक से सब हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में कहा जा रहा है कि सांद्र H two S O four और सांद्र एच एन ओ थ्री के मिश्रण द्वारा बेंजीन की नाइट्रीकरण है ना, यहाँ नाइट्रीकरण है, आप जानते रहिए। नाइट्रीकरण अभिक्रिया में बनने वाला स्पीसीज जो अभिक्रिया की अभिक्रिया को प्रारंभ करता है, है ना, वह क्या है। तो यहाँ पर हम लोगों को ये जानना है कि क्या ये एन ओ टू है या फिर एन ओ प्लस है या एन ओ टू प्लस है या एन ओ टू माइनस है। तो देखिए सिंपल है, अगर कभी भी आप देखते हैं तो जैसे एच एन ओ टू देखते हैं, H N H N O three की पहले आप वो स्ट्रक्चर बना लीजिए। तो यहाँ देखिए ऐसा न हो करके कुछ इस तरीके की स्ट्रक्चर होता है। यहाँ ऑक्सीजन होगा और फिर इसके बाद नाइट्रोजन, एच एन ओ थ्री का स्ट्रक्चर है ये, ठीक। ये तो यहाँ से ये ब्रेक करता है और इस पर निगेटिव चार्ज और इस पर एन ओ टू पर पॉजिटिव चार्ज, ठीक, पॉजिटिव चार्ज। तो यही है जो आप देखते हैं रिएक्शन में पार्टिसिपेट करता है। तो इसका जो ऑप्शन होगा वो ये थर्ड हो जाएगा, ठीक, एन ओ टू प्लस। ये देखिए यही पूछ रहा है कि सांद्र H two S O four और सांद्र एच एन ओ थ्री के मिश्रण द्वारा बेंजीन के नाइट्रीकरण, बेंजीन के नाइट्रीकरण की जो अभिक्रिया है उसमें स्पीसीज जो प्रयुक्त होता है यही एन ओ टू प्लस होता है, ठीक, ये जानते रहिए। चलिए देखते हैं question number seventeen. Question number seventeen देखिए, एरोमेटिक नाइट्रो यौगिक का एफ ई और एच सी एल द्वारा अपचयन देता है। एरोमेटिक नाइट्रो यौगिक, नाइट्रो यौगिक ये है, ये नाइट्रो यौगिक है, और जब आप यहाँ एन ओ टू रहता है, जब आप इसका एफ ई और एच सी एल के साथ रिएक्शन करते हैं तो एनिलीन देता है। एफ ई और एच सी एल के साथ आप रिएक्शन करते हैं तो क्या बनता है प्रोडक्ट, एनिलीन, ठीक, ये एनिलीन प्राप्त होता है, एन एच टू, ठीक, एन एच टू प्राप्त होता है। तो इस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो एरोमेटिक प्राथमिक एमीन, ये आपका ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा। एरोमेटिक ऑक्सीम तो है नहीं, एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन भी नहीं है, एरोमेटिक एमाइड भी नहीं है, तो ये आप जान रहे हैं कि एरोमेटिक प्राथमिक एमीन होता है, तो इसका ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा। देखते हैं एटीन नंबर का क्वेश्चन।
तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के प्रति सर्वाधिक क्रियाशील एमीन कौन सा है? डाइल्यूट एच सी एल के प्रति सर्वाधिक क्रियाशील एमीन इसमें से कौन सा है? आइए देखते हैं। जैसे यहाँ देखिए ऑप्शन फर्स्ट में तो सी एच थ्री जो है एक ही ग्रुप है, आप देख रहे हैं। दूसरे वाले ऑप्शन में ज़रा देखिए दो ग्रुप है, है ना, तो अभी तो पहले से ज़्यादा ये दूसरा ही है। और इसमें ज़रा देखें तीसरे वाले में, हाँ है तो तीन ग्रुप तो है, तीन ग्रुप है, लेकिन आपको पता है, बताया गया था आपको कि बेसिक आर्डर जो है सेकेंडरी का सबसे ज़्यादा होता है, और मेथिल के केस में अगर है तो इसके बाद फिर आता है क्रम प्राइमरी का और फिर आता है टर्सियरी का। ठीक, तो देखिए इस टर्सियरी से, टर्सियरी से ज़्यादा तो प्राइमरी ही है और सबसे ज़्यादा सेकेंडरी, तो सेकेंडरी अभी आपका ऑप्शन सेकंड ही ये मोस्ट अप्रोप्रिएट हो रहा है। और इसमें ज़रा देखिए फोर्थ में इसका लोन पेयर जो है ये तो डीलोकलाइजेशन में चला जाएगा, ये तो मिलेगा नहीं, तो आपका ऑप्शन सेकंड ही ये करेक्ट होगा। ठीक, डाइल्यूट एच सी एल के प्रति सर्वाधिक क्रियाशील एमीन कौन होगा? ये आपका सेकंड होगा। ठीक, इंपॉर्टेंट है, जानते रहिए। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है, प्राथमिक एमीन के साथ अभिक्रिया से अम्ल एनहाइड्राइड देते हैं। प्राथमिक एमीन के साथ, प्राथमिक एमीन आपका जैसे आर एन एच टू है, आर एन एच टू ये प्राथमिक एमीन है, और इसके साथ, इसके साथ आप अभिक्रिया करवाएंगे किसकी, अम्ल एनहाइड्राइड। अम्ल एनहाइड्राइड क्या है जरा देखिए, यहाँ आइए इस तरीके से बना दे रहे हैं, C H three C double bonded O और यहाँ ऑक्सीजन और अगेन यहाँ ये एनहाइड्राइड है, ये क्या है एनहाइड्राइड, यहाँ भी सी एच थ्री रहता है। ठीक, अब आप जान रहे हैं कि इसमें अगर ये एनहाइड्राइड अगर ब्रेक करेगा तो किस तरीके से टूटेगा, तो यहाँ ज़रा देखिए, यहाँ से ब्रेक करेगा ये, ये यहाँ से, और इसमें से एक एच निकल जाएगा, एक एच यहाँ से निकलेगा तो ये बचेगा क्या, आर एन एच बचेगा, आर एन एच, और ये ग्रुप आप देख रहे हैं यही आकर के जुड़ जाएगा, है ना। यहाँ से ज़रा देखिए एच जाएगा, जब एक एच इसमें से निकलेगा तो यहाँ आ जाएगा क्या, निगेटिव चार्ज आ जाएगा, निगेटिव, और जो एच निकलेगा उस एच पर पॉजिटिव, और यहाँ से जब ये ब्रेक कर रहा है तो इस कार्बन पर पॉजिटिव आएगा और इस ऑक्सीजन पर निगेटिव, तो इसके निगेटिव से, इसके निगेटिव से इसका पॉजिटिव पार्ट यही जुड़ेगा, मतलब सी ये पार्ट सी ओ यहाँ देखें सी ओ सी एच थ्री ये जुड़ेगा और एसिटिक एसिड बन जाएगा, ये एच यहाँ जुड़ेगा जब जा कर के, तो C H three C O O H. ठीक, तो ये आपका क्या है, इसको पहचानिए। इसमें दिया है amide C H three C O N H two, हाँ एमाइड पार्ट तो बन रहा है, है ना, एमाइड। और दिया है ईमाइड, नहीं ईमाइड नहीं है, एमाइड ही है। द्वितीयक एमीन नहीं, द्वितीयक एमीन भी नहीं, आप, आप देख रहे हैं एमाइड बन रहा है। और इमीन, तो आपका इसमें पहला ऑप्शन ही करेक्ट होगा। ठीक है, एमाइड बन रहा है, क्या बन रहा है, एमाइड। ठीक, तो ये 19 का ऑप्शन फर्स्ट ही करेक्ट होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 20। ठीक, 20 नंबर ये देखिए, है ना, 20 नंबर का ये क्वेश्चन देखिए क्या कहा जा रहा है। अब क्रिया देखें आप इसको, अब क्रिया ए आर, ए आर मतलब कोई एरिल ग्रुप, जैसे आप देखते हैं ये, ये ग्रुप आपका एरिल ग्रुप कहा जाएगा। और यहाँ से एन टू जुड़ा है, यानी एन डबल बॉन्डेड एन, ठीक, एन टू, और यहीं सी एल, ठीक, ये जुड़ा है। और सी यू सी एल है ना, सी यू एच सी एल है, sorry C U H C L, ये तो आप जानते हैं, गाटरमान रिएक्शन आप पढ़े होंगे, है ना, Gattermann reaction C U H C L, इसके साथ रिएक्शन करवाएंगे तो क्या क्या बन रहा है, A R C L N two और सी यू सी एल, इसका नाम पूछ रहा है, तो गाटरमान रिएक्शन ये तो आप पढ़े हैं, ये ऑप्शन इसका सेकंड ही करेक्ट हो जाएगा। ठीक, अगर यहीं पर सी यू के साथ, सी यू के साथ अगर आप लिए होते क्या, C U H, C U C L है ना, क्या लिए होते, सी यू सी एल और एच सी एल अगर आप लिए होते तब सैंडमेयर रिएक्शन हो जाता, है ना। लेकिन यहाँ पर सी यू के साथ सी यू पाउडर लिया गया और एच सी एल, तो ये गाटरमान रिएक्शन हो जाएगा। ठीक, चलिए देखते हैं 21 नंबर का क्वेश्चन। 21 नंबर का क्वेश्चन देखिए जरा सा। श्रृंखला में कार्बन परमाणुओं की संख्या अपरिवर्तित रखते हुए, मतलब कार्बन परमाणु की जो श्रृंखला होगी उसको बदलना नहीं है, उसको अपरिवर्तित रखते हुए एल्किल हैलाइडों से प्राथमिक एमीन बनाने की सर्वोत्तम विधि कौन सी है? ध्यान दीजिए, श्रृंखला में कार्बन परमाणुओं की संख्या, कार्बन परमाणुओं की संख्या नहीं बदलना है, है ना, अपरिवर्तित रखना है उसको। अपरिवर्तित रखते हुए एल्किल हैलाइडों से, एल्किल हैलाइड आपको लेना है, जैसे ये एल्किल हैलाइड है, ठीक है, इसके साथ प्राथमिक एमीन बनाना, प्राथमिक एमीन बनाने की सर्वोत्तम विधि हम लोगों को देखना है। मतलब प्राथमिक एमीन किससे आप कार्बन को बिना कम किए। हाफमान ब्रोमामाइड में तो आपको जानते हैं कार्बन कम करना ही पड़ता है, है ना, इसमें ये होता है। और यहाँ पर जैसे R C O N H two होता है एमाइड, तो ये तो कम करते हैं, जब आप एन ए ओ एच और बी are to क्रिया करवाते हैं तो ये हट जाता है, तो ये तो हो नहीं सकता। गैब्रियल थैलामाइड प्राथमिक एमीन बनाने की सर्वोत्तम विधि होती है, तो ये ऑप्शन आपका सेकंड करेक्ट हो जाएगा। सैंडमायर अभिक्रिया ये भी नहीं होगा, और अमोनिया के साथ अभिक्रिया ये भी नहीं। सबसे बेस्ट जो होगा गैब्रियल थैलामाइड ही, यही प्राथमिक एमीन बनाने की सर्वोत्तम विधि है। चलिए देखते हैं twenty two, question number twenty two देखिए, बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड के साथ निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक एजो युग्मन नहीं करेगा? एजो युग्मन, एजो युग्मन क्या होता है? जैसे एन डबल बॉन्ड एन, इसके दोनों साइड कोई ए आर ग्रुप है ना, एरिल ग्रुप, एरिल ग्रुप जुड़ जाता है, तो ये यही आपका क्या कहलाता है, एजो युग्मन कहलाता है, ठीक। लेकिन इसमें से कौन सा ऐसा है जो एजो युग्मन नहीं करेगा? तो देखिए एनिलीन, एनिलीन तो कर लेगा, है ना, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन देने वाला ग्रुप है रिंग को। फिनाल, फिनाल भी आप जान रहे हैं, फिनाल में जैसे ओ एच है तो ये भी इलेक्ट्रॉन देने वाला ग्रुप है, ओ एच है ये भी इलेक्ट्रॉन देने वाला ही ग्रुप है, तो ये भी नहीं होगा। एनिसॉल, एनिसॉल भी इलेक्ट्रॉन देने वाला ग्रुप है, नाइट्रोबेंजीन में नाइट्रो ग्रुप इलेक्ट्रॉन खींचने वाला, तो यही नहीं देगा, ठीक है। चौथा विकल्प जो होगा ये फोर्थ वाला नाइट्रोबेंजीन, यही करेक्ट होगा, ठीक है। चलिए देखते हैं next question, question number twenty three आप देखिए। ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है जरा देखें। इसमें ये कहा जा रहा है कि निम्नलिखित यौगिकों में से, निम्नलिखित यौगिकों में से कौन सा सर्वाधिक दुर्बल ब्रांस्टेड क्षार है? दुर्बल यहाँ पूछा जा रहा है। अब जैसे आप चेक करिए, ये इसमें आप देखिए लोन पेयर है, ये भी दे, देने वाला ही ग्रुप है, है ना, इसमें डीलोकलाइज्ड होगा। ये अगर आप देखें इसमें, इसमें के जो लोन पेयर है ये तो बाहर दे सकता है, मतलब एक अच्छा ये क्षार है, ठीक। और ये जरा देखिए इसमें थर्ड वाले में जरा देखें, इसमें दो दो लोन पेयर हैं, है ना, दो दो लोन पेयर हैं, और यहाँ आप जानते हैं जैसे अगर फिनॉक्साइड एच अगर निकल जाए, इसका फिनॉक्साइड आयन बनेगा तो लोन पेयर दो है और साथ ही साथ एरोमेटिक ये वाला रिंग एरोमेटिक भी है, तो डीलोकलाइजेशन सर्वाधिक होगा और इसका लोन पेयर नहीं मिलेगा। इसलिए आपका ये विकल्प नंबर जो थर्ड है, ये इसी को आप फिनाल कहते हैं, तो ये दुर्बल ब्रॉन्स्टेड क्षार है। ये क्या है? दुर्बल ब्रॉन्स्टेड क्षार है और इसका भी लोन पेयर तो देखिए मिल जाएगा, मतलब ये दे सकता है क्योंकि ये तो एरोमेटिक है नहीं, तो ये भी दे सकता है, ये भी दे सकता है। इन दोनों में केवल आपको जानना था, इसमें इन दोनों में यहाँ एक ही लोन पेयर है जबकि यहाँ पर दो हैं, ठीक है, दो है, इसलिए ये आपका ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है, थर्ड वाला ऑप्शन। चलिए देखते हैं ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन। देखिए ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन में क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है, विकल्प सभी आपको दिखने चाहिए, है ना। देखिए देखें जरा, कहा जा रहा है क्वेश्चन में कि निम्नलिखित एमीनों में से निम्नलिखित एमीनों में से कौन सा प्रबलतम ब्रॉन्स्टेड क्षार है। इसके पहले दुर्बलतम पूछा था और यहाँ प्रबलतम पूछ रहा है। तो प्रबलतम के लिए ज़रा देखिए क्या आप देखेंगे, यहाँ पर लोन पेयर है लेकिन ये लोन पेयर डीलोकलाइजेशन में जाएगा तो ये तो हो नहीं सकता। यहाँ पर ज़रा देखिए ये अमोनिया है, ये मे भी हो सकता है, है ना, हो सकता है ये। और यहाँ का लोन पेयर ये भी इसको एरोमेटिक बना रहा है तो ये भी नहीं मिलेगा, ठीक। अब यहाँ का लोन पेयर देखिए, इसका ये एरोमेटिक है, है ना, एरोमेटिक है। और साथ ही साथ अब इन दोनों में ज़रा चेक करिए, इन दोनों में कौन सा होगा, तो इसमें आपका फोर्थ यही होगा, ठीक है, फोर्थ वाला होगा, क्योंकि आप अगर चेक करेंगे पीकेबी वैल्यू, पीकेबी वैल्यू इसका कम होता है और जिसका पीकेबी वैल्यू कम होगा वही प्रबल क्षार होगा, तो आपका ऑप्शन जो होगा ये फोर्थ वाला ही होगा, ठीक है, अमोनिया से ज़्यादा इसका होता है, ठीक। ये ये आपका एक साइक्लिक है और साथ ही साथ यहाँ लोन पेयर जो है वो किसी डिलोकलाइजेशन में पार्टिसिपेट नहीं है, ठीक, तो यही आपका ऑप्शन फोर्थ करेक्ट होगा, ठीक। देखते हैं आ, ये twenty five, question number twenty five देखिए, निम्नलिखित स्पीसीज की घटती हुई क्षारकीय प्रबलता का सही क्रम है।
निम्नलिखित स्पीसीज की घटती हुई क्षारकीय प्रबलता का सही क्रम है। अब देखिए एच टू ओ दिया है, अमोनिया दिया है और आपका ओ एच माइनस और एन एच टू माइनस। तो ये देखिए इसको कैसे आप निकालेंगे, सबसे पहले तो आप ये कर लीजिए, ठीक। इसको निकालने का ये तरीका है, वाटर जो आप देख रहे हैं वाटर तो न्यूट्रल है, वाटर क्या है, न्यूट्रल। अब अमोनिया है, अमोनिया एक बेस है, अच्छा बेस है। ओ एच माइनस जरा देखें, आप चेक करिए, देखिए एच टू ओ ये तो न्यूट्रल हो जाएगा, ठीक। ओ एच माइनस जो है, ओ एच माइनस अगर आप देखें एच, अगर एच प्लस जोड़ देंगे तब तो ये वाटर हो जाएगा, है ना, वाटर हो जाएगा। तो आपको यही जानना है यहाँ पर कि पॉइंट आपको चेक करना है। जैसे अमोनिया जो है ये वाटर से ज़्यादा है, ठीक है, वाटर से ज़्यादा बेसिक है, लेकिन सबसे ज़्यादा अगर आप देखेंगे सबसे ज़्यादा ये एन एच टू माइनस जो है, एन एच टू माइनस, ये इसके पास लोन पेयर भी है और साथ ही साथ निगेटिव चार्ज आ गया, मतलब इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ गई, तो ये तो वाटर से ज़्यादा है, है ना, वाटर से ज़्यादा है एन एच टू। ये है, ये अगर आप चेक करें इसमें सबसे ज़्यादा यही है, तो ऑप्शन चेक करिए पहला ही हो जाना चाहिए, है ना। सबसे ज़्यादा बेसिक कौन होगा, एन एच टू माइनस, इसके बाद ओ एच माइनस, ठीक है, ओ एच माइनस होगा, और तब आएगा क्रम इसका अमोनिया का, और सबसे कम वाटर का, ठीक। तो सबसे कम वाटर का इन चारों विकल्पों में भी आप देखेंगे तो सबसे कम इसी क्या रहा है, तो ये ऑप्शन आपका फर्स्ट ही सही होगा। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स में कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा सर्वाधिक वाष्पशील होना चाहिए। तो सर्वाधिक वाष्पशील आपको लॉन्ग चेन चेक कर लीजिए, जिसमें होगा वही सर्वाधिक वाष्पशील होगा। अब यहाँ देखिए सबसे लंबी चेन तो यहीं पहले में ही मिल रही है, है ना, तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाना चाहिए। और यहाँ पर तो देखिए ये अलग-अलग ये नाइट्रोजन से अलग-अलग यहाँ मेथिल ग्रुप जुड़े हैं, तो ये तो होगा नहीं। और यहाँ ज़रा देखें, यहाँ भी दो ग्रुप जुड़े हैं, है ना, लेकिन यहाँ लॉन्ग चेन इसी में मिल रही है, और साथ ही साथ एन एच टू ग्रुप भी यहाँ जुड़ा है, यहाँ जबकि कुछ नहीं जुड़ा है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ये ऑप्शन नंबर थर्ड आपका क्या होगा, करेक्ट होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर ये ट्वेंटी सेवन देखिए क्या कहा जा रहा है इसमें। एमीनों के संश्लेषण की निम्नलिखित विधियों में से कौन सी विधि से एमीन की कार्बन श्रृंखला में उतने ही परमाणु रहेंगे जितने की अभिकर्मक में होंगे। देखिए क्या कहा जा रहा है, प्रश्न को फिर से समझिए। एमीनों के संश्लेषण की निम्नलिखित विधियों में से एमीन बनाना है और इसमें से कौन सी विधि हम लोग एमीन की कार्बन श्रृंखला में उतने ही परमाणु रहेंगे जितने की अभिकर्मक में आप लिए थे। ठीक है, तो कौन सी होगी? देखिए नाइट्राइल, नाइट्राइल की E L I A L H four के साथ अभिक्रिया, नाइट्राइल मतलब जैसे साइनाइड यहाँ, ठीक है, ये आप देख रहे हैं, ये ये होगा, या फिर एमाइड ले लें, एमाइड, एमाइड मतलब जैसे R C O N H two की L I A L H four के साथ अभिक्रिया के पश्चात जल से अभिक्रिया, ये होगा, या फिर एल्किल हैलाइड को थैलीमाइड के पोटेशियम लवण के साथ गर्म करने के पश्चात जल अपघटन करें, करने पर तब होगा, या एमाइड की सोडियम हाइड्रोक्साइड, एमाइड आप जान रहे हैं, एमाइड क्या है, जैसे R C O N H two, C O N H two group है ना, सोडियम हाइड्रोक्साइड के विलयन में ब्रोमीन से अभिक्रिया करवाएं, इसमें तो कम हो जाता है आप जानते हैं, तो ये फोर्थ जो है ये तो होगा नहीं, है ना, ये होगा नहीं। अब जरा देखिए एक ये जरा थर्ड को देखिए, थर्ड, थर्ड को देखें, एल्किल हैलाइड, यहाँ पुनः जरा देखिए थर्ड, थर्ड ऑप्शन आप ध्यान से पढ़ें क्या कहा जा रहा है। एल्किल हैलाइड को थैलीमाइड के पोटेशियम लवण के साथ गर्म करने के पश्चात जल अपघटन करने पर प्राथमिक एमीन जो होगा सबसे आ, सबसे ज़्यादा मात्रा में और सबसे उपयुक्त विधि यही थैलीमाइड रिएक्शन ही होता है। ठीक, तो इस हिसाब से आपका जो ऑप्शन होगा ये थर्ड ही करेक्ट होगा, ध्यान दीजिए, है ना। नाइट्राइल की L I A L H four के साथ अभिक्रिया, ठीक, ये तो करवा लेंगे, इसमें भी बनता है, है ना, लेकिन यहाँ ये जो मोस्ट अप्रोप्रिएट जो आपका ऑप्शन होगा वो थर्ड ही होगा। एल्किल हैलाइड को थैलीमाइड के पोटेशियम लवण के साथ गर्म करने के पश्चात जल अपघटन करवाएंगे, तो ये आपका ऑप्शन यही इन चारों विकल्पों में अगर आप देखेंगे तुलनात्मक रूप में सबसे अच्छा विकल्प है, तो थर्ड हो जाएगा। अब देखिए हम लोग देख लेते हैं बहुविकल्पी प्रश्न प्रारूप सेकंड में आपके और भी क्वेश्चन कुछ दिए गए हैं और इसमें देखिए एक से अधिक विकल्प सही होंगे, है ना। देखिए यहाँ लिखा गया है कि नोट, निम्नलिखित प्रश्नों में से दो या इससे अधिक विकल्प सही हो सकते हैं, है ना। दो या, यहाँ देखें, दो या इससे अधिक सही हो सकते हैं, तो इसको आप ज़रा देख लीजिए। काफ़ी अच्छा प्रश्न है, ज़रा देखें क्या हो सकता है, ध्यान दीजिए। देखिए कहा जा रहा है अट्ठाईसवां प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन से यौगिक सैंडमायर अभिक्रिया द्वारा नहीं बनाए जा सकते? नहीं, यहाँ देखिए नहीं बनाया जा सकता सैंडमायर अभिक्रिया द्वारा, तो क्या हो सकता है? क्या क्लोरोबेंजीन से आप बना सकते हैं? क्लोरोबेंजीन से बना सकते हैं कि नहीं बना सकते हैं, है ना। सैंडमायर अभिक्रिया द्वारा नहीं बनाए जा सकते। क्या क्लोरोबेंजीन बना सकते हैं? क्लोरोबेंजीन सैंडमायर रिएक्शन ये तो बना सकते हैं, है ना। सैंडमायर रिएक्शन से क्लोरोबेंजीन बना सकते हैं, यहाँ नहीं पूछा है, ध्यान देना, तो ये तो बनाया जा सकता है। अब आपका ब्रोमोबेंजीन देखिए, ये ब्रोमोबेंजीन अगर आप चेक करें तो ब्रोमोबेंजीन में भी बनाया जा सकता है, आपको पता है सैंडमायर रिएक्शन से बना सकते हैं, लेकिन आयोडोबेंजीन और फ्लोरोबेंजीन ये नहीं बनाया जा सकता, तो इसमें ये दोनों विकल्प सही हो जाएंगे। ठीक है, ये थर्ड भी सही होगा और फोर्थ भी सही होगा। पहले से ही प्रश्न में कहा गया है कि निम्नलिखित प्रश्नों में दो या इससे अधिक विकल्प सही हो सकते हैं, तो इसमें ये दोनों विकल्प जो आपको देखने को मिल रहा है ये सही होगा। ठीक, सैंडमायर रिएक्शन से आप क्लोरोबेंजीन ब्रोमोबेंजीन बना सकते हैं। चलिए देखते हैं next question, question number twenty nine देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा अभिकर्मक नाइट्रोबेंजीन के अपचयन से एनिलीन देगा? अब आपको ये जानना है कि यहाँ एक से अधिक विकल्प सही हो सकते हैं, ये जानते रहिए। ठीक है, तो निम्नलिखित में से कौन सा अभिकर्मक नाइट्रोबेंजीन के अपचयन से एनिलीन देगा? तो नाइट्रोबेंजीन, हाँ ये भी देगा, S N H C L, F E H C L भी देगा, और एच टू पी डी, हाँ ये देंगे, एक दो तीन, तीनों विकल्प अभी तक ये देंगे। चौथा देखिए S N N H four O H, ये नहीं देगा, ठीक है, ये नहीं देगा। तो यहाँ पर कहा गया था कि अपचयन से एनिलीन देगा, तो इसमें आपका ये तीनों विकल्प सही हैं। ठीक है, ये तीनों विकल्प सही होंगे, पहला, दूसरा और तीसरा। ठीक, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें देखिए ये क्वेश्चन ऐसे हैं जिसमें एक से अधिक विकल्प सही हो सकता है। कार्बिलेमीन परीक्षण में निम्नलिखित में से कौन सी स्पीसीज भागीदार होती है कार्बिल कार्बिलेमीन में? ध्यान दीजिए, तो कार्बिलेमीन परीक्षण में आप जरा चेक करिए, कार्बिल एमीन में हाँ ये तो आइसोसाइनाइड ये तो बनेगा ही, कार्बिल एमीन में यही प्रोडक्ट है, मुख्य प्रोडक्ट है ये, है ना, मेन प्रोडक्ट यही है और ये भी प्रयुक्त किया जाता है। C H C L three भी प्रयुक्त करते हैं हम लोग, है ना। कार्बिल एमीन परीक्षण में आप क्या करते हैं, प्राथमिक एमीन लेते हैं, C H C L three लेते हैं और एन ए ओ एच या के ओ एच लेते हैं, तो ये आपका आइसोसाइनाइड बनता है। ठीक, तो ये दोनों कार्बिल एमीन परीक्षण में प्रयुक्त होते हैं, सी ओ सी एल टू और ये दोनों नहीं होते। तो आपका जो ऑप्शन होगा ये पहला भी सही होगा और दूसरा भी सही होगा। ठीक है, इसमें पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी स्पीसीज भागीदार होती है, तो ये दोनों भागीदार होंगे, ये प्रोडक्ट बन जाता है और ये तो रिएक्टेंट में लेते हैं। ठीक, चलिए देखते हैं, एक से अधिक विकल्प इसमें सही वाले हम लोगों ने प्रश्न लिया हुआ है। देखिए थर्टी वन क्वेश्चन का क्या कहा जा रहा है, बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड को बेंजीन में परिवर्तित करने के लिए कौन से अभिकर्मक प्रयुक्त, प्रयुक्त किए जा सकते हैं। बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड को बेंजीन में बदलना है, है ना, बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड को किसमें परिवर्तित करना है, बेंजीन में। तो बताइए क्या ये पहला वाला जो ऑप्शन है S N C L two S C L, ये तो नहीं होगा, बेंजीन में बदलना है ना। अब देखिए दूसरा C H three C H two O H alcohol, हाँ एल्कोहल का यूज करके अगर आपके पास बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड है, बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड यहाँ N two C L, N two C L है और इस पर अगर आप एल्कोहल डालते हैं, है ना, आर ओ एच एल्कोहल डालते हैं तो ये बेंजीन में परिवर्तित कर देगा, ये जानते रहिए। ठीक है, ये बेंजीन में बदल देगा। H H three P O two भी बदल देगा। ठीक है, H three P O two भी बदलता है, आप जानते हैं। तो इस तरीके से इसमें आपका कौन कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो रहा है ज़रा देखिए ध्यान से। इसमें आपका ऑप्शन यहाँ देखिए, ये दूसरा भी सही हो रहा है और तीसरा भी सही हो रहा है, ये तो ये नहीं आप कर सकते इसका यूज। ठीक है, तो यहाँ आपके दो ऑप्शन सही हो रहे हैं, दूसरा और तीसरा। बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड पर अगर इन दोनों का उपयोग करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, बेंजीन मिलेगा। ठीक, दोनों ऑप्शन सही है, इसको याद रखें, इंपॉर्टेंट है। ठीक, चलिए देखते हैं next question thirty one. Thirty one question देखिए क्या कहा जा रहा है। थर्टी वन क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि निम्नलिखित अभिक्रिया के उत्पाद हैं। ये जो अभिक्रिया दी गई है यहाँ, इसका उत्पाद क्या है। अब इसमें आप ऑप्शन देख लीजिए, यहाँ दिया गया है ऑप्शन, देखिए ये ऑप्शन है, चलिए ये तो अब चलिए पहले प्रश्न यहीं से आप सॉल्व कर लीजिए, फिर वहाँ से मैच कर लेंगे, ठीक। इसी में आप सॉल्व कर लीजिए, वहाँ से मैच कर लेंगे हम लोग क्या क्या बनेगा। अब देखिए पहले एक बार ऑप्शन देख ही लीजिए क्या क्या है। यहाँ देखिए ये आपका ऑप्शन पूरा देख लीजिए। यहाँ पर देखिए ब्रोमीन है और E N H C O C S three है। यहाँ ब्रोमीन, ये आर्थ्रो पोजीशन, यहाँ पैरा पोजीशन, और E N H C O C S three है। यहाँ मेटा पोजीशन पर है और यहाँ पर ये आर्थ्रो पोजीशन और आप देख पा रहे होंगे कि पैरा पोजीशन पर लगा हुआ है। तो ब्रोमीन देखते हैं कहाँ पर ये लगेगा, आइए देखते हैं। ये क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित अभिक्रिया के उत्पाद आपको चेक करना है। तो ब्रोमीन जरा देखें, ब्रोमीन ये कहाँ जुड़ेगा, तो ब्रोमीन कहाँ जुड़ सकता है, आर्थ्रो और पैरा पर, ठीक। इसके साथ आपने एसिटिक एसिड भी लिया हुआ है, तो आर्थ्रो पर जुड़ सकता है और पैरा पर जुड़ सकता है। तो आर्थ्रो वाला भी प्रोडक्ट मिलेगा और पैरा वाला भी मिलेगा, ठीक। आर्थ्रो पैरा दोनों आपको मिलेंगे। तो इस हिसाब से आप चेक करें तो ऑप्शन आपका कौन सा सही होगा, ऑप्शन आपका फर्स्ट भी सही हो जाएगा और सेकंड भी सही होगा, ठीक। लेकिन ये ये नहीं मिलेगा और ये भी नहीं मिलेगा, ठीक। तो ये भी करेक्ट होगा और ये भी। यहाँ पर ये ऐसा प्रश्न लिया गया है कि जिसमें दो या दो से अधिक विकल्प करेक्ट हो सकते हैं, तो आपका विकल्प वन टू दोनों होगा, ठीक। चलिए देखते हैं थर्टी थ्री क्वेश्चन देखिए, ये तैंतीस तैंतीस नंबर का प्रश्न देखिए। एनिलीन के ब्रोमीन, एनिलीन के ब्रोमीन में भाग लेने वाले एरीनियम आयन हैं। एनिलीन के ब्रोमीन में भाग लेने वाले एरीनियम आयन इसमें कौन सा है, तो चेक करिए, देखिए कौन सा हो सकता है इसमें। ये पहला जरा चेक करिए, पहला पहला देखें एनिलीन है, तो यहाँ से अपना लोन पेयर जब ये डोनेट करेगा, डिलोकलाइजेशन में ले जाएगा, है ना। डोनेट करने का मतलब यहाँ डिलोकलाइजेशन में ले जाएगा, तो यहाँ डबल बॉन्ड आ जाएगा और ब्रोमीन आर्थ्रो पोजीशन पर, ठीक, ये तो होगा। जरा इसको देखिए, यहाँ यहाँ पर अगर आप चेक करें पॉजिटिव आयन यहाँ पर आ रहा है मेटा पोजीशन पर, ये ठीक। ये देखिए खींचने वाला भी ग्रुप की तरह यह व्यवहार करता है, ये भी जानते रहिए। तो मेटा पोजीशन पर पॉजिटिव आएगा, इलेक्ट्रॉन तो बढ़ाएगा नहीं, है ना, देता भी इलेक्ट्रॉन ये देता भी है जब आप इसके साथ क्रिया करवाते हैं। जैसे यहाँ पर अगर ये एन एच टू ना हो कि एन एच थ्री हो जाता है तो इलेक्ट्रॉन खींचता भी है, तो मेटा पोजीशन से पॉजिटिव डेवलप होगा मेटा पोजीशन पर। और यहाँ जरा देखिए अगर इलेक्ट्रॉन दे रहा है तो पैरा पोजीशन पर भी होगा, आर्थ्रो पोजीशन पर पॉजिटिव नहीं आ सकता, मेटा पर आ सकता है। तो इस हिसाब से आपका ऑप्शन नंबर ये फर्स्ट, सेकंड और थर्ड तीनों सही होंगे, फोर्थ वाला ये नहीं हो सकता। ठीक, तो जानते रहिए कौन कौन ये एरेनियम आयन भाग लेने वाले एरेनियम आयन हैं। तो ये फर्स्ट भी हो सकता है, सेकंड भी हो सकता है और थर्ड भी हो सकता है। ठीक, चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में देखिए क्या कहा जा रहा है कि निम्नलिखित एमीनों में से कौन सी, निम्नलिखित एमीनों में से कौन सी गैब्रियल, गैब्रियल संश्लेषण द्वारा विरचित की जा सकती है। तो कौन कौन से प्राथमिक एमीन किए जा सकते हैं आपको पता है। तो देखिए इसमें से कौन कौन से हो सकते हैं। आइसोब्यूटिल एमीन, आइसोब्यूटिल एमीन जो है ये प्राथमिक है, तो ये तो पहला हो सकता है, पहला आपका हो सकता है। और दूसरा जरा देखिए two phenyl ethyl amine, two phenyl, two phenyl ethyl, two phenyl, two phenyl ethyl amine, ये भी हो सकता है क्योंकि ये भी तो प्राथमिक ही है, ये भी हो सकता है। ठीक, तो ये दूसरा भी हो सकता है। N methyl benzyl amine, N methyl, N methyl मतलब सेकेंडरी हो गया, और एनलिन तो इससे बनाया नहीं जा सकता क्योंकि ये एरोमेटिक है, है ना। तो आपका पहला और दूसरा जो ऑप्शन है यही करेक्ट है, पहला और दूसरा। ठीक, ये दोनों नहीं होंगे। ठीक, ये जानते रहिए। अब हम लोग देखते हैं next question, question number thirty five देखिए, थर्टी फाइव क्वेश्चन देखिए क्या कहा जा रहा है। थर्टी फाइव में कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी अभिक्रिया सही है। अभिक्रिया इसमें चेक करना है कि कौन सी अभिक्रिया सही है। पहला देखिए जरा, यहाँ पर आपका ये देखिए कार्बन है और इससे क्लोरीन जुड़ा हुआ है, और यहाँ हाइड्रोजन है, यहाँ भी हाइड्रोजन है, और इधर आप कोई भी जैसे आर ही यहाँ लिख सकते हैं। ठीक, इसके साथ आप टू मॉलिक्यूल ले लीजिए, क्या N H three, N H three ammonia, दो अणु आप अमोनिया ले लीजिए। अब देखिए क्रिया करवाएंगे तो क्या होगा, ये तो ये जो देख रहे हैं यहाँ पर ये एच सी एल तो निकल जाएगा और इसके बाद साथ ही साथ N H four C L और यहाँ पर एन एच टू एक जा कर के जुड़ जाएगा। ठीक, ये रिएक्शन तो आपका सही है, ठीक है, N H four C L और एन एच टू जुड़ेगा, ये तो सही है रिएक्शन, पहला सही है। दूसरा देखिए ज़रा, दूसरा तीसरा ये सभी चेक कर लीजिए। ठीक, देखिए इसमें दूसरे में क्या है, यहाँ सी एल है, जलीय के ओ एच आ रहा है, है ना, जलीय एक्वस के ओ एच, एक्वस के ओ एच आप ले रहे हैं तो क्या होगा, क्या एल्कीन बनेगा? हाँ देखिए यहाँ पर आपने टर्शियरी लिया हुआ है, है ना, टर्शियरी आपने लिया हुआ है, तो ऐसे कंडीशन में यहाँ तो सब्स्टिट्यूशन होना चाहिए, है ना, लेकिन यहाँ पर एलिमिनेशन दिया है तो ये तो नहीं होगा, है ना। जली अगर यहीं पर आप लिए होते एक्वा, एक एल्कोहलिक आप लिए होते तब ये सही हो जाता, है ना, परंतु यहाँ पर क्या है, जलीय है। अगर यहीं एल्कोहलिक होता तब ये सही हो जाता, लेकिन यहाँ जलीय है तो ये तो गलत हो जाएगा। तीसरा देखिए, ये तीसरे में यहाँ सी एल है और एल्कोहली के ओ एच आपने लिया है, तो यहाँ से देखिए ये सी एल है और एल्कोहली लिए हैं तो ये भी, ये तो सही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ से सी एल और एच निकलेगा तो डबल बॉन्ड यहाँ आ जाएगा और है इसमें, तो तीसरा सही है, दूसरा सही नहीं है। चौथा देखिए, चौथे में आप चेक करिए ज़रा, चौथे में यहाँ पर ये आपका एक ये कार्बन का चेन है और एन एच टू जुड़ा है, एच एन ओ टू आपने लिया है जीरो डिग्री सेल्सियस पर। तो देखिए ये चेन अगर ना बदलता तब ओ एच होता तब सही हो जाता, तब तो एल्कोहल बनता, लेकिन ये भी गलत हो गया, इसलिए ये आपका थर्ड वाला करेक्ट होगा। क्यों होगा? क्योंकि एल्कोहलिक है और एल्कोहलिक के ओ एच लेंगे तो एलिमिनेशन होगा, डबल बॉन्ड आएगा। ये पहला, पहला वाला आपका सही है था और ये तीसरा पहला भी सही था, तो फर्स्ट, फर्स्ट आपका ये करेक्ट है, जानते रहिए, ठीक है, ये करेक्ट है और साथ ही साथ आपका ये थर्ड वाला सही है, इसमें, इसमें आपका ये सही है, ये गलत है और ये भी गलत है। ठीक, चलिए देखते हैं next question. Question number thirty six देखिए क्या कहा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में अगर आप ध्यान से देखें तो इसमें कहा जा रहा है निम्नलिखित अभिक्रिया अवस्थाओं में, अवस्थाओं में से एनिलीन किसके द्वारा पैरा नाइट्रो व्युत्पन्न मुख्य उत्पाद के रूप में देती है। निम्नलिखित अभिक्रिया अवस्थाओं में से एनिलीन किसके द्वारा पैरा नाइट्रो व्युत्पन्न मुख्य उत्पाद के रूप में देती है। तो मुख्य उत्पाद के रूप में इसमें से क्या क्या मिलेगा आप जरा देखें।
पहला देखिए एसिटिल क्लोराइड, पिरिडीन, तत्पश्चात सांद्र H two S O four, फिर सांद्र एच एन ओ थ्री के साथ अभिक्रिया एनिलीन। हाँ ये तो होगा, ये रिएक्शन हो जाएगा, क्योंकि एनिलीन किसके द्वारा, पैरा नाइट्रो व्युत्पन्न है ना, पैरा नाइट्रो व्युत्पन्न आप जान रहे हैं। नाइट्री ना, इसका अगर नाइट्रेशन करवाते हैं तो याद होगा आपको कि नाइट्रेशन करवाते हैं तो क्या होता है, आपको याद होना चाहिए ये ये आपको याद होगा कि अगर आप एन एच टू से क्रिया करवाते हैं, नाइट्रेशन करवाते हैं, तो नाइट्रेशन करवाएंगे तो क्या मिलेगा, प्रोडक्ट आपको मिल जाता है आर्थ्रो, पैरा और मेटा भी मिलता है। तो आर्थ्रो वाला तो ज़्यादा मात्रा में बनता है, ठीक है। अब जैसे यहाँ एन एच टू और N O two, N O two, ठीक, ये तो आपको लगभग 51% इसका मिलता है ना। और ये देखिए मेटा वाला इसमें मिलता है, ये मेटा वाला 47% मिलता है, ठीक, ये इम्पोर्टेंट है। एन ओ टू, ठीक, एन ओ टू यहाँ ये आपका 47% मिलता है, 2% तो मिलता है उसका आर्थ्रो पोजीशन वाला, तो जानते रहिए 2% ये भी मिलता है इसमें। आर्थ्रो पोजीशन पर भी आप एन ओ टू जोड़ दीजिए, यहाँ एन एच टू और यहीं पर एन ओ टू, ठीक, तो ये 2% ये भी मिलता है। तो इस हिसाब से आपका पहला वाला जो ऑप्शन है वो तो करेक्ट है, ठीक, पहला ऑप्शन आपका क्या है, सही है। अब दूसरा ऑप्शन जरा एक बार चेक कर लीजिए, देखिए क्या है उसमें, ठीक। दूसरे में देखिए क्या कहा जा रहा है, एसिटिक एनहाइड्राइड, पिरिडीन, तत्पश्चात सांद्र H two S O four, इसको चेक करिए क्या इसमें होता है, बताएं। सांद्र H two S O four फिर एच एन ओ थ्री के साथ अभिक्रिया होती है कि नहीं होती है। हम्म, इसके बाद तनु एच सी एल तत्पश्चात सांद्र H two S O four फिर सांद्र एच एन ओ थ्री के साथ अभिक्रिया, ये भी चेक कर लीजिए ज़रा और बताइए क्या होगा कि नहीं होगा। और चौथा विकल्प भी देख लीजिए, सांद्र एच एन ओ थ्री और सांद्र H two S O four के साथ अभिक्रिया, क्या ये होगा, एक बार मिलाइए और बताइए, ठीक। देखिए तो देखिए इसमें आप ध्यान से, इसमें अगर आप देखेंगे तो क्या मिलेगा, पहला तो करेक्ट है, ठीक है, पहला करेक्ट है। इसके बाद अगर आप चेक करें एसिटिक एनहाइड्राइड और पिरिडीन, इसके साथ अगर आप एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ क्रिया करवाते हैं तो क्रिया हो जाती है। तत्पश्चात H two S O four सांद्र एच एन ओ थ्री के साथ अब क्रिया, हाँ ये भी हो जाता है। सांद्र एच सी एल तत्पश्चात H two S O four फिर एच एन ओ थ्री, ये नहीं होगा, ठीक है, ये तो नहीं होगा, जानते रहिए। तो इसमें ऑप्शन ये पहला और दूसरा यही सही है, ठीक, यही सही है। एसिटिक एनहाइड्राइड पिरिडीन्स के साथ अब क्रिया आप करवाते हैं, उसके बाद सांद्र H two S O four फिर सांद्र एच एन ओ थ्री के साथ तो हो जाता है नाइट्रेशन। लेकिन इसमें इन दोनों में अगर आप देखिए, इनके साथ अगर आप क्रिया करवा दिए, इनके साथ क्रिया करवा दिए या सी एल के साथ क्रिया करवा देंगे, ये तो क्रिया कर लेगा तो एनिलीन एनिलीनियम में चेंज हो जाता है, ठीक है, एनिलीनियम में N H two N H three में चेंज हो जाता है, ठीक, यहाँ पॉजिटिव आ जाता है। तो उसके बाद आप ये एच एन ओ थ्री के साथ आप क्रिया करवाएंगे तब कहाँ अब क्रिया नहीं हो पाएगी, ठीक है। अब पैरा नाइट्रो व्युत्पन्न मुख्य उत्पाद के रूप में ये नहीं मिलेगा, ठीक है, मुख्य उत्पाद के रूप में क्रिया तो हो जाएगी नाइट्रो यहाँ, लेकिन मेटा वाला ज़्यादा मिलेगा, ठीक है, मेटा वाला ज़्यादा मिलेगा, पैरा वाला यहाँ पूछा था ना, तो पैरा पोजीशन वाला कम मिलेगा, तब यही ज़्यादा मात्रा में मिलना शुरू हो जाएगा। और सांद्र एच एन ओ थ्री सांद्र H two S O four के साथ इसमें भी आपको मेटा वाला ही मिलेगा। तो इस हिसाब से आपका ऑप्शन फर्स्ट और सेकंड करेक्ट होगा। चलिए लास्ट क्वेश्चन आज का देखते हैं, फिर हम लोग नेक्स्ट नेक्स्ट सीरीज में लघु उत्तरीय प्रश्न भी देखने वाले हैं। देखिए लास्ट क्वेश्चन आज का, इसमें कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी अभिक्रियाएं इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन स्नेही, जिसे आप इलेक्ट्रॉन रागी कहते हैं, है ना, इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक प्रतिस्थापन है। निम्नलिखित में से कौन सी अभिक्रिया जो है वह इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन रागी एरोमेटिक प्रतिस्थापन है ना, प्रतिस्थापन जिसे आप सब्स्टिट्यूशन कहते हैं, इसमें से कौन सा है? क्या एसी एसी देखिए एसीटेनेलाइड का ब्रोमीन के साथ क्रिया करवाते हैं तब होता है, ये तो होता ही है, है ना, प्रतिस्थापन ही होता तभी तो होता है। इसमें देखिए एरिल डाइजोनियम लवण की युग्मन अभिक्रिया, हाँ इसमें भी प्रतिस्थापन होता है तभी युग्मन होता है, तो ये पहला दूसरा तो सही है। एनिलीन का डाइजोटीकरण, एनिलीन का डाइजोटीकरण करवाएंगे तो इसमें प्रतिस्थापन नहीं होता है ना, ये तो जुड़ता ही है, एच सी एल जुड़ जाता है आकर। एनिलीन का ए एसिलन है ना, एसिलन मतलब जैसे एसिल ग्रुप जब जुड़ता है उसी को आप एसिलन कहते हैं, तो ये भी नहीं होगा। इस हिसाब से आपका ऑप्शन फर्स्ट और सेकंड सही होगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही हम लोग रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे लघु उत्तरीय प्रश्नों को। थैंक्स।